नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि शायद आपके भी मोबाइल का camera काम नहीं कर रहा है, उसमें कोई भी वजह हो सकती है, या तो ब्लैक स्क्रीन की प्रॉब्लम होगी, यहाँ पे हमारी ब्लैक स्क्रीन आ रही है, या आपकी प्रॉब्लम होगी कि यहाँ पे कोई ऑप्शन आ रहा है कि कैमरा कांट एरर या कोई भी चीज़ आ रही है। तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे और कैमरे को वापस ऑन कैसे करेंगे, आइए जानते हैं। यहाँ पे इसके कई स्टेप हैं, आपको फॉलो करने होंगे, तो एक एक स्टेप आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला स्टेप है, आप अपने मोबाइल को अपडेट कर लीजिए। जैसे कि ऐप को अपडेट करना पड़ता है समय समय पर, वैसे ही मोबाइल को अपडेट करना होता है। तो आप सेटिंग में जाके यहाँ पे आप सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाइए। आप यहाँ पे ऊपर आपको अबाउट फ़ोन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप चेक करें कोई अपडेट है या नहीं। तो यहाँ पे सिस्टम अपडेट आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करें और चेक करें कि आपका अपडेट है या नहीं। तो यहाँ पे हमारा नो अपडेट है, कोई अपडेट नहीं है, तो आप ऐसे चेक करें और अपडेट करें। पर तब भी नहीं होता है तो यहाँ पे आप इसका दूसरा तरीका यूज़ करें। आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको मिलेगा एप्लीकेशन मैनेजमेंट या एडिशनल सेटिंग या ऐप्स, तो इसको ढूंढ के ओपन कर लीजिए। हर मोबाइल में अलग-अलग होता है, तो यहाँ पे ऐप्स को ढूंढ लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा मैनेज ऐप्स, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेंगे आपके सारे एप्लीकेशन जो आपके मोबाइल में होंगे। तो यहाँ पे आपको camera भी मिल जाएगा, तो कैमरे पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप परमिशन, इस पर क्लिक करें और यहाँ पे आप सारी परमिशन अनेबल कर दीजिए। तो ये परमिशन ऑन है हमारी, तो ये भी ऑन है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको मिलेगा रेस्ट्रिक्ट डाटा यूजेस, अगर आप ये मिलता है तो इसे अनेबल कर दीजिए। और यहाँ पे आपको मिलेगा क्लियर डाटा, इस पर क्लिक करें और क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करके इस पर क्लिक कर दीजिए और क्लियर कैशे भी कर दीजिए और आपका जो दिक्कत होगी ठीक हो जाएगी। आप चेक करिए। तो ये रहा camera, हम इसे ओपन करते हैं और अगर आपसे अलाउ करने को कहता है तो अलाउ कर दीजिए और आप देख सकते हैं कि हमारे Phone Ka Camera सही तरीके से काम कर रहा है। तो ऐसा आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर आपका camera अब भी काम नहीं करता है तो यहाँ पे आप प्ले स्टोर में जाइए। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप यहाँ पे camera लिखिए, C A M E R A camera लिखिए और कोई भी कैमरे वाला ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। तो एच डी कैमरा यूज़ करें या कोई भी कैमरा यूज़ करें, आपका काम हो जाएगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, अगर कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा और साथ ही में अगर तरीके काम नहीं करते हैं तो मोबाइल रीस्टार्ट भी ज़रूर करिएगा।